साथियों, जय किसान, मैं आपका रवि आजाद। साथियों, हम अभी हैं सिरसा जिले का, सिरसा जिले की तहसील है नाथूसरी चौपटा, तहसील परिसर में है और पिछले सैंतीस दिनों से 2022 खरीफ के बीमा क्लेम के लिए, यानी कि किसानों की फसल बर्बाद हुई, किसानों ने प्रीमियम दिया, एआईसी कंपनी ने सिरसा सहित हरियाणा में सात जिलों में इंश्योरेंस, क्रॉप इंश्योरेंस किया और जिसकी डेडलाइन है 31 मार्च, लेकिन जून भी निकलता जा रहा है। अब तक सात जिलों के किसानों को या सिरसा के किसानों को बीमा क्लेम नहीं मिला है। और भारतीय किसान यूनियन लगातार सैंतीस दिन से नाथूसरी चौपटा की तहसील परिसर में अनिश्चितकालीन धरने पर बैठी है और लगातार तहसील का घेराव, विरोध प्रदर्शन, धरना लगातार चल रहा है, लेकिन हरियाणा की सरकार के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही है। और आप ये दिखा भी दो, ये पूरा जो है ये बैनर यहां लगा हुआ है, ये टेंट किसानों का सैंतीस दिन से भयंकर गर्मी और खराब मौसम में सैकड़ों किसान यहां रोज बैठते हैं। हम हरियाणा के मुख्यमंत्री खट्टर और उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला और हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल, जो किसानों के मसीहा बनने की कोशिश करते हैं और बार-बार नौटंकी करते हैं बीमा क्लेम के नाम पे कि हमने इतना दिलवा दिया, इतना दिलवा दिया। हम सरकार को चेतावनी देना चाहते हैं, सैंतीस दिन हो चुके हैं, नाथूसरी चौपटा में किसानों की आवाज नहीं सुनी जा रही, उनको बीमा क्लेम नहीं दिया जा रहा है। और इसके साथ में एआईसी ने छह जिलों का और इंश्योरेंस कर रखा है, सारा क्लेम अटका पड़ा और सरकार दलाली कर रही है, एआईसी की अधिकारी दलाली कर रहे हैं। हम सरकार को चेतावनी देना चाहते हैं, सात दिन का वक्त अधिकारियों ने लिया है, अगर सात दिन में किसानों की मांग पूरी नहीं हुई तो कृषि मंत्री, मुख्यमंत्री कान खोल करके सुन ले, या नाथूसरी चौपटा में आर पार का और बड़ा फैसला लेंगे और सरकार के घुटने टिकवाने का और पांच चौड़े करवाने का फैसला लेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। सरकार इसको गंभीरता से ले और किसानों को बीमा क्लेम दिलवाए, नहीं तो फिर जबरदस्त और जोरदार आंदोलन होगा। इस वीडियो को शेयर करें। सबका धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।